तो कोस्ट गार्ड वालों, सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि Pariksha App पे आपके लिए डीबी और जीडी की टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है और मैंने खुद इन टेस्ट सीरीज को चेक किया है, ये आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट हैं। जब आप इन टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे तो आपको बिल्कुल एग्जाम वाली फीलिंग आएगी। तो देर किस बात की, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाइए इन टेस्ट सीरीज को बाई करिए और सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। मैं आपको बता दूँ इनका कॉस्ट टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ पड़ेगा, लेकिन वहाँ पे आप जो है ये stand up fifty coupon code use कर लीजिएगा, आपको पचास परसेंट का छूट मिलेगा, डिस्काउंट मिलेगा। तो सिर्फ आप एक सौ चालीस रुपये में इन टेस्ट सीरीज को खरीद के सॉल्व कर सकते हैं। सो जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाई करिए और सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। सो जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। सो फाइनली समय हो चुका है हमारे रीजनिंग के क्लास का। चलिए फटाफट आप लोग क्लास पे आ जाइए और आज के इस क्लास में हम लोग रीजनिंग का एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूँ ये रीजनिंग का तीसरा पार्ट है, आपको भी पता है ये तीसरा क्लास है। बाकी के दो क्लास में मैंने रीजनिंग का एक चैप्टर फिनिश कर दिया जिसका नाम है वेन आरेख। तो यदि आपने अभी तक वो चैप्टर का जो है वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ मैंने प्लेलिस्ट बना दिया चैनल के अंदर, जाके देख लीजिएगा। बेहद महत्वपूर्ण चैप्टर है रीजनिंग का, वहां से एक प्रश्न आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आता है कोस्ट गार्ड में, और कम से कम दो प्रश्न नेवी में और दो प्रश्न जो है एयरफोर्स में। बाकी ये जो नया चैप्टर है इसका नाम है इंसर्टिंग द मिसिंग कैरेक्टर्स, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, फिगर फॉर्म में आपको एक क्वेश्चन दे दिया होगा जहां पे कुछ लॉजिक होगा, ठीक है, और उसमें कोई एक कैरेक्टर मिसिंग होगा। तो आपको क्या करना है ना, उसी लॉजिक को लगा के सॉल्व करना है क्वेश्चन को और उस मिसिंग कैरेक्टर को जो है पूरा करके क्वेश्चन को पूरा करना है, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं कोस्ट गार्ड में इस चैप्टर से इंसर्टिंग द मिसिंग कैरेक्टर्स वाला, यहां से कम से कम एक क्वेश्चन कोस्ट गार्ड में होता है, कम से कम एक से दो क्वेश्चन आपका नेवी में, और वही एक से दो क्वेश्चन कम से कम एयरफोर्स वाई ग्रुप में पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पे प्रत्येक प्रश्न पे एटलीस्ट मैं आपको 10 से 15 सेकंड का समय दूंगा, आपको सॉल्व करना है और साथ ही साथ जो है मुझे बताते हुए चलना है कौन सा सही होगा। बाकी आपके साथ में मैं भी सॉल्व करूंगा और आपको बताऊंगा कैसे होगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन शुरू होता है। यहाँ पे क्या दिया गया है, which one will replace the replace the question mark, ठीक है। क्वेश्चन मार्क यहाँ पे क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह पे पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे तीन स्क्वायर बॉक्सेस दिए गए हैं, जिसमें पहले में पाँच चार सात, फिर ट्रायंगल में आठ, फिर उसके बाद छः नौ पाँच, फिर उसके बाद ट्रायंगल में दस, फिर तीन सात दो, फिर ट्रायंगल में जो है क्वेश्चन मार्क। ये क्वेश्चन मार्क आपको फाइंड करना है, यहाँ पे क्या आएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोग सॉल्व कीजिए, फटाफट करिए, कमेंट करिए कौन सा आंसर आपका जो है सही होगा इन चारों ऑप्शन में से। Option number A one, option number B चार, ऑप्शन नंबर सी तीन और ऑप्शन नंबर डी छह। चलिए मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले देखिए क्या किया गया है ना, ये जो स्क्वायर में तीनों नंबर हैं इनको जोड़ दिया गया है, ठीक है। उसके बाद डिवाइड कर दिया गया है दो से प्रत्येक को, इसमें भी इसमें भी, ठीक है, तीनों में। तो कैसे होगा देखिएगा, सबसे पहले five plus four plus seven, ठीक है, इसको जोड़ दिया गया है और डिवाइडेड बाई टू कर दिया गया है। कैसे, पांच चार नौ, नौ सात सोलह, और दो से जब सोलह को भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, ठीक है। वैसे ही छह प्लस नौ प्लस पाँच, तो नौ छः पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस डिवाइडेड बाई दो, ठीक है, कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। बीस को दो से डिवाइड करेंगे तो दस ही आएगा। अब उसके बाद यही लॉजिक इसमें भी लगाया गया है। कैसे, देखिए तीन प्लस सात प्लस दो, ठीक है, कितना हो जाएगा? सात तीन दस दो बारह। तो अब बताइए बारह को जब दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? छह आएगा, क्योंकि बारह छह बार में दो से कटेगा तो छह दूनी बारह, यानी जो इसमें ऑप्शन नंबर डी है हमारा छह, वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन मार्क की जगह पे हमारा कितना आएगा? छह आएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन देख लीजिएगा, बेहद इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे तीन अलग अलग ट्रायंगल दिए गए हैं, ट्रायंगल के बाहर तीन अलग नंबर है और एक नंबर ट्रायंगल के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे बीच वाले ट्रायंगल के अंदर का जो है क्वेश्चन मार्क जो दिया गया है, यहाँ का नंबर पता करना है। कैसे, कौन सा लॉजिक होगा, आप सॉल्व कीजिए। चलिए आप सॉल्व कीजिए, मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ। Option number A twenty five, option number B thirty seven, option number C forty one और ऑप्शन नंबर डी है फोर्टी सेवन। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग सॉल्व कर रहे होंगे। चलिए मैं भी आपको जो है लॉजिक बताता हूँ, इसमें कौन सा लॉजिक है और कैसे सॉल्व करना है। देखिए सबसे पहले क्या किया गया है ना, ये जो ये वाला नंबर है बाहर का दोनों, इन दोनों को जो है गुणा कर दिया गया है और फिर क्या किया गया है, जो ये नीचे वाला नंबर है उसमें जोड़ दिया गया है। जैसे जो पहला ट्रायंगल आप देखिए पांच है और बाहर कौन सा है, तीन है, तो पांच गुणे तीन प्लस जो नीचे वाला नंबर है जोड़ दिया गया है प्लस चार, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पांच तिहाई पंद्रह, अब पंद्रह चार कितना हो जाएगा, उन्नीस, देखिए हो गया, ठीक है। तो वही लॉजिक इसमें भी लगाया गया है, इसको सॉल्व कीजिए तब ना आप बीच वाला कर पाएंगे। जैसे छह गुणे, देखिए इसको और इसको गुणा कर दिया गया, छह गुणे चार प्लस पांच, ठीक है। तो छह छह चौको चौबीस और पांच कितना हो गया, उनतीस हो गया। ठीक वैसे ही जब ट्रायंगल वाला करेंगे क्या हो जाएगा, सात में पांच का गुणा करिए, सेवन गुणे फाइव प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, सेवन फाइव जा thirty five plus six equal to forty one, कितना हो जाएगा, फोर्टी वन। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या लिखेंगे आप, forty one, option number C बिल्कुल करेक्ट होगा। जिनका सी ऑप्शन आया है वो बिल्कुल सही किए हैं, बिल्कुल ऐसे ही आपको करना है, बहुत बढ़िया। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो अब हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा क्या है, which one will replace the question mark. यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ पे देखिए तीन अलग अलग जो है डायग्राम है और तीनों में अलग अलग नंबर दिया गया है। पूछ रहा है इस क्वेश्चन मार्क को बीच वाले को कौन रिप्लेस करेगा, कौन सा नंबर इन चारों ऑप्शन में से। आप सॉल्व कीजिए, मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ। Option number A forty five, option number B forty one, option number C देख लीजिए थर्टी टू और ऑप्शन नंबर डी है फोर्टी। उम्मीद करता हूं आप लोग सॉल्व कर रहे होंगे। चलिए मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पे सबसे पहले देखिए क्या किया गया है, यहां पे पहले जो है जितने भी नंबर हैं इनमें दो से गुणा किया गया है, ठीक है, और फिर क्या किया गया है, उनमें से तीन माइनस कर दिया गया है, छह माइनस कर दिया गया है, नौ माइनस कर दिया गया है। जैसे देखिए सबसे पहले में क्या कह रहा है, पंद्रह है बीच वाले में, तो बीच वाले में क्या किया गया है, गुणे दो कर दिया गया है, पंद्रह गुणे दो, फिर इकतीस गुणे दो ऐसे किया गया है, ठीक है। वैसे ही लास्ट वाला नंबर आपको पता करना है, पहले दो कर देता हूं फिर तीसरा आप समझ जाएंगे। तो अब पंद्रह गुणे दो कर दिया गया है तो पंद्रह दूना तीस, ठीक है। अब क्या किया है, माइनस, ये जो ऊपर वाला नंबर है ना इसको माइनस कर दिया गया है, माइनस तीन, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह गुणे तीस माइनस तीन कितना आ जाएगा आंसर, सत्ताईस आ गया, ठीक है। वैसे ही इकतीस दूना कितना हो जाएगा, बासठ, अब बासठ माइनस छह कितना आ गया, छप्पन। तो अब आपको बिल्कुल बीच में वैसा ही नंबर पता करना है जिसमें हम लोग दो से जब मल्टीप्लाई करें और उसमें से नाइन नाइन माइनस करें तो आंसर कितना आए, एट्टी वन आए। तो ऐसा कौन सा नंबर है इन चारों ऑप्शन में से, करके देखिए जरा कौन सा होगा, बताइए जरा कौन सा होगा, मैं वेट कर रहा हूं। चलिए फटाफट आप लोग कमेंट करिए। चलिए मैं आपको बता देता हूं, ये देखिए 45 वाला आप लीजिए तो जरा 45, तो 45 गुणे टू, तो 45 दूना कितना हो जाएगा 90, और 90 माइनस नौ कितना आ जाएगा 81। देखिए आ गया कि नहीं आ गया। तो वैसे बिल्कुल क्या किया है, 15 दूना 30 माइनस तीन, इकतीस दूना कितना हो जाएगा बासठ माइनस छः इक्वल टू छप्पन, वैसे ही पैंतालीस दूना नब्बे माइनस नौ इक्वल टू इक्यासी, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। जितने लोग भी ऑप्शन नंबर ए बताए हैं उनका बिल्कुल करेक्ट है, बहुत ही अच्छा कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही करना है, ठीक है। एटलीस्ट इस चैप्टर से हम लोग 25 से 30 क्वेश्चन दो दिन में मिला के करेंगे, ठीक है, कम से कम 30 क्वेश्चन करेंगे ताकि जो लॉजिक है वो हम समझ जाएं। जब देखिए सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है ना, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही जो है आप निखरते जाएंगे। तो practice makes a man perfect. नीचे आ जाइए, अगला प्रश्न देखते हैं। अब देखिएगा ये प्रश्न सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत ही मजेदार प्रश्न है। क्या दिया गया है, which one will replace the question mark. यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा यही पूछ रहा है इन चारों ऑप्शन में से। आप सॉल्व कीजिए, मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ। ऑप्शन नंबर ए है thirty six, option number B है forty eight, option number C है thirty eight, option number D है थर्टी। चलिए आप भी सॉल्व कीजिए, मैं भी सॉल्व करता हूँ। अब देखिएगा यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे जितना भी ये चार अंक आपको दिख रहा है, एक दो बाहर का, मैं बीच वाला नहीं, ये वाला नहीं बात कर रहा हूं, ठीक है। देखिएगा ये बाहर का एक दो तीन चार, इन चारों को जोड़ दिया गया है, ठीक है। और फिर जितना आंसर आता है उसमें से दो घटा दिया गया है। जैसे जीरो, देखिएगा मैं पहला कर रहा हूं, जीरो प्लस दो प्लस छह प्लस चार, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, जोड़िए जरा, जीरो प्लस दो कितना होगा, दो ही होगा, तो दो प्लस छह कितना हो जाएगा, आठ, आठ प्लस चार कितना हो जाएगा, बारह। अब इसमें से माइनस दो कर दिया गया है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, इसको आपने कैलकुलेट किया ये वाला चारों, तो कितना हो गया बारह, बारह माइनस दो कितना आ गया आंसर, ये देखिए बीच में दिया गया है दस। ठीक वैसे ही दूसरे के साथ में करेंगे, छह प्लस आठ प्लस दो प्लस दस, ठीक है, छह प्लस आठ प्लस दो प्लस दस कितना हो जाएगा, अब माइनस इसमें दो कर देना है, ठीक है। तो छह आठ चौदह, और चौदह दस चौबीस, और चौबीस दो कितना हो गया छब्बीस, और छब्बीस में से दो माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा चौबीस, देखिए आ गया। ठीक वैसे ही इसमें भी करिए जरा, चार प्लस दस प्लस चौदह प्लस बारह, ठीक है, यहां से ब्रैकेट लगा दीजिए, माइनस दो कर दीजिए। अब जोड़िए कितना है, चौदह और दस कितना हो गया, चौबीस हो गया, ठीक है। और चौबीस चार कितना हो गया जरा बताइए मुझे, चौबीस चार कितना हो गया, अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस और बारह कितना हो गया, चालीस हो गया, ठीक है। अब चालीस में से जब आप माइनस दो करेंगे तो सही ऑप्शन कौन सा आ जाएगा जरा बताइए मुझे। चालीस में से माइनस दो करेंगे तो अड़तीस होगा ना, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी क्या आ रहा है, अड़तीस, बिल्कुल सही है, ठीक है। माइनस दो देखिए तीनों में करना है आपको, ये सबसे पहले इन चारों को बाहर वालों को जोड़ लीजिए, जितना आंसर आएगा उसमें से माइनस दो कर दीजिए। तो वैसे ही बिल्कुल हम लोग यहाँ किए हैं, चार देखिए चार रख दिए, फिर ये दस देखिए दस रख दिए, फिर चौदह रख दिए, फिर बारह रख दिए, तो दस और चार चौदह, चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस बारह चालीस, चालीस माइनस दो इक्वल टू अड़तीस, ठीक है। तो कितना ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिन लोगों ने भी अड़तीस जवाब दिया है बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। बिल्कुल ऐसे ही करना है आपको एग्जाम में। देखिए स्ट्रेस नहीं लेना है, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही परफेक्ट होते जाएंगे। मैं बार बार कहता हूं, देखिए ये जो आपके एग्जाम होते हैं ना, ये सिर्फ क्या है ना, कुछ नहीं होता है, बस टाइम का खेल होता है, बस आपकी जो एबिलिटी है वो चेक की जाती है कि आप कम से कम समय में कितना बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नीचे आ जाइए, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लीजिएगा, बेहद इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कह रहा है, which one will replace the question mark. बहुत ही आसान प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, देखते हैं कितने लोग कर लेते हैं। देखिए ऑप्शन नंबर ए दिया गया है forty one, option number B दिया गया है sixty four, option number C दिया गया है थर्टी फाइव और वैसे ही ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सिक्सटी वन। अब देखिए इसमें क्या किया गया है ना, कुछ नहीं किया गया है। क्या किया गया है, केवल आप बताइए क्या किया गया है, क्यूब किया गया है। जैसे स्क्वायर, उसके बाद क्या आता है, क्यूब आता है, तो वन का क्यूब निकाल लीजिए, फिर टू का क्यूब निकाल लीजिए, थ्री का क्यूब, फिर वैसे ही जो है यहाँ पे फोर का क्यूब क्या होगा, तो वन का क्यूब क्या हो जाएगा, वन ही होगा, टू का क्यूब क्या हो जाएगा, आठ होगा, ठीक है। ठीक वैसे ही थ्री का क्यूब क्या होगा, ट्वेंटी सेवन होगा, फिर थ्री के बाद क्या आएगा, फोर का क्यूब क्या होगा, सिक्सटी फोर होगा यार, फोर फोर जा सिक्सटी फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, और सिक्सटीन फोर जा कितना हो जाएगा आपका, कितना होगा, सिक्सटी फोर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, नोट कर लीजिएगा। जिनका भी सिक्सटी फोर आंसर आया है वो बेहद सही किए हैं, काफी तारीफ है ये चीज़, ठीक है। बाकी काफी आसान क्वेश्चन था, नीचे की तरफ चलते हैं। तो अब हमारा अगला जो क्वेश्चन है, तो देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन देखिएगा फिगर में है आपका, यहाँ पे जो है क्वेश्चन मार्क पूछ रहा है, क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा। सबसे पहले क्या है, three five eight thirteen twenty two, बेहद आसान है। यहाँ पे देखिए करना क्या है ना, आ, सबसे पहले आप ऑप्शन देख लीजिए, आप सॉल्व कीजिए, फिर मैं आपको बताऊंगा। ऑप्शन नंबर ए है forty five, option number B twenty nine, option number C thirty nine और ऑप्शन नंबर डी है थर्टी सेवन। चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए हर बार क्या किया है ना, जो नंबर है उसमें दो से गुणा किया है और माइनस एक कर दिया है, माइनस दो माइनस तीन ऐसे करता चला गया। देखिए कैसे क्या किया है, सबसे पहले तीन से शुरुआत किया है, थ्री गुणे टू माइनस वन, ठीक है, कितना आ गया फाइव। ऐसे ही फाइव आ गया ना, तब फाइव गुणे टू माइनस टू किया है। देखिए एक के बाद दो आता है, ऐसे बढ़ते रहना है, तो पांच दूनी दस, दस माइनस दो इक्वल टू कितना हो जाएगा आठ, ठीक है। वैसे ही आठ गुणे दो माइनस तीन कर दिया है, कितना होगा? आठ दूनी सोलह, और सोलह में से तीन घटाएँगे कितना आ जाएगा? तेरह, ठीक है। ऐसे ही उसके बाद क्या गया है? तेरह, तो तेरह में जरा कीजिए, तेरह गुणे दो माइनस चार, यहाँ पे देखिएगा तीन हमने माइनस किया था पिछले वाले में, अब माइनस चार करेंगे तो तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस में से चार माइनस करेंगे तो बाईस आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही अब बाईस के साथ करिए कितना होगा, बाईस गुणे दो माइनस पांच करेंगे तो बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस में से माइनस पांच करेंगे कितना आंसर आएगा? उनतालीस, कितना आएगा? उनतालीस, चालीस माइनस एक, ठीक है। यानी जो है बाईस दूना, उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। देखिए हर बार दो से गुणा किया सभी नंबर में और एक से लेके पांच तक माइनस किया, एक दो तीन चार पांच ऐसे, तो बाईस दूना चौवालीस माइनस पांच इक्वल टू थर्टी नाइन, ठीक है। तो जिनका भी करेक्ट ऑप्शन थर्टी नाइन आया है उनका बिल्कुल सही है, ऐसे ही प्रयास करना है, ऐसे ही करते रहना है, ठीक है। देखिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है ना, आप लोग की कमी आप लोग सॉल्व नहीं करते हैं या फिर आंसर कमेंट करके नहीं बताते हैं, ये आपकी सबसे बड़ी गंदी आदत है, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है। देखिए जब आप करेंगे नहीं सामने से तो मुझे कैसे पता चलेगा कि हाँ बच्चा जागरूक जागरूक है, पढ़ रहा है, कर रहा है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो अब हमारा अगला क्वेश्चन देखिएगा, थोड़ा मैं जूम करता हूँ। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है। पहले ये एक सर्कल दिया गया है, सर्कल के अंदर जो है एक नंबर है और ये बाहर चार नंबर दिए गए हैं, पाँच चार छः सात, सात आठ छः चार, और बीच में देखिए सर्कल में भी एक एक नंबर दे दिया है जीरो वन, फिर यहाँ पे सर्कल के अंदर का एक नंबर मिसिंग है इस वाले फिगर में, ठीक है, वही फाइंड करना है लॉजिक लगा के। चलिए ऑप्शन बताता हूँ, आप लोग सॉल्व कीजिए। ऑप्शन नंबर ए है जीरो, ऑप्शन नंबर बी है दो, ऑप्शन नंबर सी है ग्यारह और ऑप्शन नंबर डी है बारह। चलिए सॉल्व करते हैं, आप लोग फटाफट करिए जरा। चलिए तो सॉल्व करते हैं। इसमें देखिए क्या किया गया है ना, सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, बहुत ही आसान प्रश्न है। देखिए क्या किया गया, ये जो बाहर का चार अंक है ना, इन चारों को जो है जोड़ के माइनस किया गया। पहले कैसे देखिएगा, पहले दो को जोड़ा गया है, फाइव प्लस सिक्स ब्रैकेट में रखिए, माइनस करिए सेवन प्लस फोर, ठीक है, सेवन प्लस फोर ऐसे। अब लॉजिक उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। ऐसे ही सब में किया गया है, five plus six minus seven plus four, solve कीजिए। फाइव प्लस सिक्स कितना होगा, पाँच छः पाँच ग्यारह हो गया, माइनस सात चार ग्यारह, ग्यारह माइनस ग्यारह जीरो। देखिए ब्रैकेट में जो है आपका सर्कल में जीरो आ गया। ठीक वैसे ही दूसरे वाले के साथ करिए, सेवन प्लस सिक्स ब्रैकेट में रखिए, इसको माइनस करिए कितने से, एट प्लस फोर, ठीक है, सॉल्व कीजिए कितना होगा, सात छः तेरह माइनस तेरह माइनस में से बारह, आठ चार बारह, तो कितना हो गया, एक आ गया। देखिए एक आ गया ना आंसर। ठीक वैसे ही तीसरा वाला करिए, ग्यारह प्लस दो ब्रैकेट में रखिए, माइनस जीरो प्लस दो कितना हो जाएगा, ग्यारह प्लस दो कितना होगा, तेरह हो जाएगा, ठीक है, माइनस ये ज़ीरो प्लस दो तो दो ही होगा, तो तेरह में से दो जाए ग्यारह। तो देखिए इसमें से ग्यारह कौन सा ऑप्शन आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी। तो जिनका भी करेक्ट ऑप्शन ग्यारह आया है उनका बिल्कुल सही है, बिल्कुल ऐसे ही करना है, बिल्कुल जो है आगे बढ़ते रहना है ऐसे ही करते हुए। कल और भी बहुत सारे बेहद महत्वपूर्ण, देखिए लेवल धीरे धीरे मैं कठिन करूंगा, अभी तो काफ़ी आसान क्वेश्चन लेके आया हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, देख लीजिए थोड़ा सा मैं जूम आउट करता हूँ, क्वेश्चन बड़ा है। तो देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए पहले क्वेश्चन की तरह ही यहाँ पे तीन अलग स्क्वायर बॉक्स दिए गए हैं, फिर एक ट्रायंगल, सब में नंबर है, फिर तीन स्क्वायर बॉक्स, फिर एक ट्रायंगल, फिर तीन स्क्वायर बॉक्स, फिर एक ट्रायंगल। ट्रायंगल में जो है एक नंबर मिसिंग है ट्रायंगल वाला, आपको पता करना है तीसरे वाले में, ठीक है। तो यहाँ पे लॉजिक बहुत ही आसान है, देखिएगा बहुत ही आसान है। ऑप्शन नंबर ए देख लीजिएगा आठ है, ऑप्शन नंबर बी बारह, ऑप्शन नंबर सी सोलह और ऑप्शन नंबर डी बीस। तो चलिए फटाफट सॉल्व कीजिए, सॉल्व करके बताइए कैसे होगा, बेहद आसान है, सॉल्व कीजिए और बताइए कैसे होगा ये। क्वेश्चन नंबर आठ है, बेहद आसान प्रश्न है ये आपके लिए। चलिए मैं आप सभी को बताता हूं कैसे होगा। देखिए क्या किया गया है ना, सबसे पहले स्क्वायर के जो दो पहले नंबर हैं इनको मल्टीप्लाई किया गया है और तीसरे से जितना आएगा उतने डिवाइड कर दिया गया है। जैसे फोर है, ठीक है, तो फोर गुणे सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री, उम्मीद करता हूं समझ गए होंगे। वैसे ही दूसरे में सिक्स गुणे टेन, ठीक है, डिवाइडेड बाई फाइव, ठीक है, वैसे ही तीसरे में भी होगा फोर गुणे एट डिवाइडेड बाई, देखिएगा डिवाइडेड बाई टू। कैसे होगा, अब इसको सॉल्व कीजिए, छह चौक को चौबीस और चौबीस को जो है तीन से भाग देंगे आठ आ जाएगा, ठीक है, चौबीस तीन से कटेगा ही आठ, आठ बार में। उसके बाद दूसरे में टेन सिक्स या सिक्सटी, अब पाँच से जब साठ को काटेंगे बारह पच्चीस साठ हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही आठ चौक को बत्तीस, अब बत्तीस को कितनी बार में आप काट लेंगे जरा बताइए मुझे, कितने बार में कटेगा, सोलह बार में कटेगा, सोलह दूना बत्तीस होता है। तो देखिए कौन से ऑप्शन में सोलह आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी में सोलह आ रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग हमारा जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल करेक्ट है। जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर सी किया है वो बिल्कुल सही है। चलिए नीचे आ जाइए, अब इस क्लास का ये लास्ट प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, यह आप सभी के लिए है, इस क्लास का लास्ट प्रश्न है, सभी लोग देख लीजिए, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, मैं उम्मीद करता हूँ सभी लोग अब तक देख रहे होंगे। जो भाग गए हैं वो तो भगोड़े हैं, छोड़ दीजिए उनको, आपको वर्दी चाहिए तो बस बने रहिए हमारे साथ में, आपका जो है मार्क्स कम नहीं होने दूंगा एग्जाम में। तो ये क्वेश्चन देख लीजिए, ऑप्शन ए है twenty five, option number B six twenty five, option number C one twenty five और ऑप्शन नंबर डी फिफ्टी, ठीक है। हो सके तो क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सॉल्व करके कमेंट जरूर कीजिएगा। पहले क्या है देख लीजिएगा, one three twenty seven five question mark seven three forty three फिर वन, ठीक है। तो कैसे होगा ये आपको देख लेना है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सॉल्व करके कमेंट कीजिएगा। बाकी आज के क्लास में बस इतना ही रहने देते हैं, वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगी और इंटरनेट कनेक्शन की जो है बहुत सारी दिक्कत हो रही है अभी फिलहाल हमारे वहाँ, तो बहुत जल्द जो है क्लासेस बड़ी भी आएंगी। लेकिन आज का जो क्लास है आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज के वीडियो के लाइक का टारगेट पाँच सौ रखते हैं, प्लीज़ पूरा कर दीजिएगा लाइक करके। बाकी दबा के शेयर कर दीजिए ताकि आपके सभी फ्रेंड्स देख सकें जो एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड की तैयारी करना है। बाकी फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।